जिस प्रकार से आप अपने phone में wallpaper चेंज करते हैं, उसी प्रकार से सेम आप अपने whatsapp में भी wallpaper चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले whatsapp ओपन करना है। whatsapp ओपन करके और whatsapp की सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे आप whatsapp की सेटिंग ओपन करेंगे तो लगभग इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। इसमें से आपको chat का ऑप्शन चूज़ कर लेना है। जैसे आप chat का ऑप्शन चूज़ करेंगे तो इसमें देखिए आपको सबसे ऊपर जो ऑप्शन मिलता है वो मिलता है थीम का। थीम के बाद में आपको ऑप्शन मिलता है wallpaper का। तो ये wallpaper का ऑप्शन आपको यहाँ से चूज़ कर लेना है। आप जैसे ही wallpaper के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे या टैप करेंगे तो आपको यहाँ पे देखो wallpaper अप्लाई करने के ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। सबसे पहला ऑप्शन क्या है, नो wallpaper. अगर यदि आप ये ऑप्शन चूज़ करते हैं तो आपके, आपका जो whatsapp है उसमें कोई भी wallpaper नहीं रहेगा, नो wallpaper यानी कोई भी wallpaper उसमें नहीं आएगा। अगर आप गैलरी में से कोई wallpaper चूज़ करना चाहते हैं, यानी कोई इमेज या फोटो से आप wallpaper लेना चाहते हैं, तो आप गैलरी में से चूज़ कर सकते हैं। और अगर आप गैलरी में से चूज़ कर लेंगे तो उसके बाद में वो इमेज या वो फ़ोटो आपका जो chat आप करेंगे उसके background के रूप में wallpaper आ जाएगा। आप चाहते हैं कि कोई सॉलिड कलर आपके wallpaper के रूप में शो हो तो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे तो इतने कलर आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। इसमें से आप कोई भी कलर चूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं ये कलर चूज़ करता हूँ, तो जैसे आप ये कलर चूज़ करेंगे तो ये जो कलर है वो आपके whatsapp के background के रूप में अप्लाई हो जाएगा। तो ये जो background है या wallpaper है, ये आप जो chat करेंगे whatsapp में, किसी से भी आप chat करेंगे तो उसके background में आपको शो होगा। जिस प्रकार से आप अभी देख पा रहे हैं प्रयोग। दूसरे ऑप्शन आपको और मिल जाते हैं। इसमें एक और ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है wallpaper लाइब्रेरी। अगर आपने wallpaper लाइब्रेरी आपने phone में डाउनलोड की हुई है तो आप वहाँ से भी चूज़ कर सकते हैं। आप वहाँ से जो चूज़ करेंगे वो आपके whatsapp पे अप्लाई हो जाएगा। और लास्ट ऑप्शन है डिफ़ॉल्ट का। बाई डिफ़ॉल्ट जो भी आपका wallpaper है उसी प्रकार से अगर आप डिफ़ॉल्ट चेंज चूज़ कर लेंगे तो जो भी बाई डिफ़ॉल्ट है वो अप्लाई हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखा आपने अपने whatsapp में इजीली आप wallpaper चेंज कर सकते हैं और wallpaper चेंज करके अपने whatsapp का बेटर एक्सपीरियंस आप ले सकते हैं। Thank you. इस वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको whatsapp और phone से रिलेटेड सारे अपडेट कंटिन्यू फ्यूचर में मिलते रहें। Thank you very much.